रादे रादे दोस्तों, आज हम आपके लिए श्रीमत भगवत गीता से एक छोटी सी चिडिया के दिर निश्चे की एक रोचक कहानी लेकर आये हैं कि कैसे उस चिडिया ने अपने अंडों को वापस पाने के लिए एक विशाल समुद्र को सुखा दिया था बहुत समय पहले की बात है, एक छोटी सी गौरईया समुद्र के किनारे एक गड़े में गोसला बना कर रहती थी वहाँ उस गौरईया ने दो अंडे दिये और सुबा होने पर अपने अंडों को वहीं छोड़कर वह गौरईया दाना चुगने निकल गई शाम को दाना चुगने के बाद जब गौरईया वापस आई तो उसने देखा कि उसके अंडे वहाँ नहीं थे वह घबरा गई, उसने आसपास देखा, पर अंतु उसे कोई नहीं दिखा तब उस गौरईया ने समुद्र से पूचा समुद्र मैंने यहाँ अपने दो अंडे रखे थे, क्या तुमने देखे? समुद्र इटलाते हुए बोला, तेरे अंडों का मुझे क्या पता? समुद्र के इटलाने से गौरईया को अंदाजा हो गया, कि उसके अंडे समुद्र ने ही चुराए है वे समुद्र से बोली तुमारे अलावा यहां कोई नहीं है इसलिए तुम्हें पता है कि मेरे अंडे कहा है तुमने ही मेरे अंडे चुराए है अब तुम ही मुझे मेरे अंडे वापस करो गोरिया की यह बास सुनकर समुद्र को हसी आ गई वैं एंकार में बोला मुझे नहीं पता कि तुमारे अंडे कहा है डूण सकती हो तो ढूण लो यह सुनकर गौरिया गुस्से में बोली मेरे अंडे मुझे वापस कर दो नहीं तो मैं पूरे समुद्धर का पानी सुखा दूँगी यह सुनकर समुद्र गौरिया पर हसने लगा गौरिया एक टक समुद्र को गुस्से में देखने लगी समुद्र की लहरे आती और जाती परंतु गौरिया उसे गूरती रही गौरिया बोली समुद्र तुम ऐसे नहीं मानोगे अब मैं तुम्हारा पानी सुखा कर ही रहूंगी ऐसा कहकर गोर्या अपनी ननी सी चोच में समुदर से पानी लेती और किनारे पर डालती जाती ऐसे करते करते उसे सुबह से साम हो गई शाम के समय अनपक्छी आए और गोर्या को देखकर बोले गौरिया आज तुम दाना चोने क्यों नहीं आई परंतु गौरिया तो गुसे में थी वह कुछ नहीं बोली वह बस अपनी चोच में समुदर से पानी लेती और किनारे पर डाल देती सभी पक्षियों ने उसे बहुत समझाया कि यह कार संभव नहीं है भला समुदर का पानी कौन सुखा सकता है लेकिन गौरिया बोली मैंने प्रंड लिया है कि मैं इस समुदर का पानी सुखा कर ही रहूंगी जिससे मेरे अंडे मुझे वापस मिल जाएंगे ऐसे दिर्ण निष्चे के साथ वह गौरिया अपने कार में वापस लग गई लगा यह देखकर सभी प्राणी पशू पक्षी हैरान ते सभी को उसकी चिंता होने लगी तब सभी पक्षी मिलकर पक्षियों के राजा गरुड़ देप के पास पहुँचे और उनसे बोले महराज यह नन्नी सी गौरईया अपने जित पर अड़ी है और इतने विचाल कुछ मदद करें हमारी चोच-कुछ बड़ी है गौरईया गुस्से में बोली यह मेरा काम है मुझे करने दो मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए गरुड़ देप समझ गए कि गौरईया अपने बच्चों की चिंता से गुस्से में है तब गरुड़ देप भगवान श्री ह हरी विश्नु के पास गए और उनसे मदद की विंती करने लगे और बोले प्रभू आप तो सिष्टी के रचेता हैं अब आप ही को चमतकार कर सकते हैं यह नन्नी सी गौरईया अपनी जिद में आकर समुद्र का पानी सुखाने की ठान बैटी है जो की संभव नहीं है गौरईयों को उसके अंडे वापत लोटाने को कहा भगवान विश्नु की आग्या के अनुसार समुद्र पीछे हटा और गौरईया ने उसमें से अपने अंडे निकाल लिये और वह इटलाते हुए बोली देखा मैंने कर दिखाया तो दोस्तों इस कानी से हमें यह सिक्षा मिलती है कि कोई भी कार छोटा या बड़ा नहीं होता अगर हमें खुद पर भरोसा हो और हम दिर निश्चे कर लें तो असंभब कार भी इश्वर की मदस से पूर्ण होता है अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंड में जै हरी